हेलो बच्चों, let us read the question. Question says find the distance of point A comma B comma C from the x axis. तो की कंसेप्ट क्या हो जाएगा इसके लिए? की कंसेप्ट, तो इसके लिए की कंसेप्ट क्या हो जाएगा, हमें पता है दो पॉइंट्स जैसे हमें दे रखे हैं x one comma y one और तीन पॉइंट्स ले लेते हैं, मतलब ती, तीन कोऑर्डिनेट यहाँ पे ले लेते हैं, y one comma z one और दूसरा x two comma y two comma z two. तो इस तरह से हमारे पास दो पॉइंट्स है, तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है d is equal to under root के अंदर x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला होता है। तो अब हमें यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि the find the distance of the point A B C from the x axis. तो यहाँ पे हम थ्री डी कोऑर्डिनेट सिस्टम लेते हैं, तो ये हमारा एक्स, ये वाई और ये जेड। तो हमें एक्स एक्सिस से डिस्टेंस निकालनी है किसी भी पॉइंट, किसी पॉइंट पी की। यहाँ पे हम एक काम करते हैं, इसको हम लेट कर लेते हैं, कोई पॉइंट पी है, ये क्या है A B C, A comma B comma C. इसकी हमें डिस्टेंस निकालनी है पी से। तो क्या हो जाएगा, ये जो पी वाला यहाँ पे कहीं जो पॉइंट आएगा वो क्या होगा, ये हो जाएगा हमारा a comma zero comma zero, क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे है तो बाकी के दोनों हमारे कोऑर्डिनेट जीरो होंगे। तो अब इन दोनों के बीच, इन ये दो पॉइंट्स हमारे पास, इनके बीच की हमें डिस्टेंस फाइंड करनी है, तो इसको हम नाम दे देते हैं x one y one z one और ये x two y two z two. तो हमें इन दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालनी है, तो ये हमारी जो रिक्वायर्ड डिस्टेंस है वो कैलकुलेट होकर के आ जाएगी। तो क्या हो जाएगा, x two minus x one का होल स्क्वायर यानी कि ए माइनस ए का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर यानी कि बी माइनस जीरो का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर यानी कि सी माइनस जीरो का होल स्क्वायर। तो डी कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा, ये तो पहला वाला तो जीरो ही हो जाएगा, दूसरा b square plus c square. तो ये हमारी रिक्वायर्ड डिस्टेंस आ जाती है जो कि हमसे क्वेश्चन में पूछी गई है। तो यही हमारा आंसर है। Hope you understood it well. Best of luck.